आज हम बनाएँगे बहुत ही टेस्टी homemade atta noodles और नूडल्स भी हम घर पर ही बनाएँगे, बिल्कुल भी मैदे का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो चलिए बनाते हैं। एक बोल में हमने लिया आधा कप गेहूँ का आटा और वन फोर्थ कप की जितनी हमने सूजी ली है। थोड़ा सा नमक डाल देंगे, बारीक वाली सूजी लेनी है, अगर मोटी सूजी हो तो फिर मिक्सर में डाल करके उसे थोड़ा सा चला लीजिएगा, इसके बाद ही इस्तेमाल कीजिएगा। तो इन चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके हमें इसका सॉफ्ट डो रेडी करना है। डो को हम बहुत ज़्यादा टाइट नहीं रखेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने इसे अच्छे से बाइंड कर लिया है क्योंकि जो सूजी है वो थोड़ा सा फूलेगी और जो डो है वो थोड़ा हार्ड होगा। तो ढक करके इसे 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए, जिससे कि सूजी जो है वो अच्छे से फूल जाएगी। दोबारा से हम डो को फिर से अच्छे से नीट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख पा रहे होंगे डो को हमने फिर से नीट कर लिया है। अब हम इसे दो पार्ट में ऐसे डिवाइड कर लेंगे। अब हम इसके नूडल्स बनाएँगे। तो इस तरीके की ये जाली ली है हमने, जो कि थोड़ी सी मोटे साइज़ की है। आप चाहें तो पतली वाली जाली का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हाथों को थोड़ा सा घी लगा के चिकना कर लेंगे और इस तरीके से हमें इसका रोल जैसा तैयार कर लेना है सिलेंड्रिकल शेप में। और इसे हम डाल देंगे अपनी सेव बनाने वाली मशीन में। और ये जो किचन प्रेस मशीन है वो मोस्टली सभी घरों में मिल जाती है। तो बस इस तरह से हमने इसे रेडी कर लिया है भर कर के। अब एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रखा है, उबाल आने देंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे और जब बढ़िया से उबाल आने लगे तो इस तरीके से घुमा घुमा के हमें इसके नूडल्स निकालने हैं। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे कि मैं यहाँ पर थोड़े से मोटे मोटे नूडल्स बना रही हूँ। आप चाहें तो इस तरह से पतले नूडल्स भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और जब ये थोड़े से लंबे इस तरीके से हो जाएं तो बस तुरंत ही आपको ऐसे कट कर देना है किसी चाकू या फिर चम्मच से। ये देखिए कितनी आसानी से, कितने बढ़िया से हमारे नूडल्स बनके तैयार हो रहे हैं। गैस की फ्लेम को बिल्कुल तेज़ रखना है। स्टार्टिंग में इन्हें बिल्कुल भी टच मत कीजिए एक दो मिनट के लिए, जिससे कि अच्छे से सेट हो जाएंगे। फिर आप इन्हें थोड़ा सा हिला सकते हैं। ये देखिए अब नूडल्स को हम पकाएंगे कम से कम पाँच मिनट के लिए। पाँच से छः मिनट के लिए हम इसे पका लेंगे। बॉईल कर लिया है हमने और इसे हम निकाल लेंगे एक छलनी में। और छलनी में निकालने के तुरंत बाद हमें इसके ऊपर ठंडा पानी डालना है, जिससे कि इसका जो कुकिंग प्रोसेस है वो रुक जाएगा। और इससे क्या होगा कि आपके जो नूडल्स हैं वो आपस में चिपकेंगे नहीं। तो आप देख पा रहे होंगे कितने बढ़िया हमारे ये homemade noodles जो हैं वो बन के तैयार हुए हैं। इस तरह से आप इन्हें ऐसे अलग-अलग कर दीजिए। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा ऑयल भी डाल सकते हैं, जिससे कि ये बिल्कुल भी नहीं चिपकते हैं। एक पैन में डाला हमने बस एक चम्मच के जितना तेल। तेल गर्म हो गया। तीन से चार कलियां बारीक कटा हुआ लहसुन, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे और लहसुन को हल्का सा भून लेना है बढ़िया से।
अब हम इसमें डाल देंगे एक लंबा कटा हुआ प्याज, लंबी कटी हुई गाजर और शिमला मिर्च डाल देंगे। आप पत्ता गोभी भी डाल सकते हैं, टमाटर भी मैंने डाल दिया है। लंबा लंबा काट के बस इसके बीज हटा करके आपको डालना है। अगर आपके पास रेड कैप्सिकम है वो भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा भूनेंगे आधा मिनट के लिए, फिर हम इसमें एक बड़ा चम्मच टोमेटो सॉस, एक चम्मच चिली सॉस, साथ में आधा चम्मच के जितना सोया सॉस भी डाल देंगे। सॉस में नमक रहता है तो ध्यान से डालिएगा, यानी कि नमक डालते टाइम ध्यान रखिएगा। हमने नूडल्स को बॉईल करते टाइम भी नमक डाला था। थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा पिज़्ज़ा सीजनिंग भी हमने डाल दी है। आप ऑरिगेनो डाल सकते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसे थोड़ा और चटपटा बनाने के लिए मैंने इसमें डाल दिया एक चम्मच सेजवान चटनी और ये हमारे नूडल्स जो हैं वो अब इसमें हम डाल देंगे। सब्जियों को हमें गलाना नहीं है, इनका क्रंच जो है वो बरकरार रहना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। और बस फटाफट हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। थोड़ा सा नमक डाल देंगे। तो बस मैंने बिल्कुल थोड़ा सा नमक डाल दिया है, अच्छे से मिक्स करेंगे और एक दो मिनट के लिए हम इसे इसी तरीके से चलाते हुए पका लेंगे। ये देखिए कितने बढ़िया से हमारे ये होममेड atta noodles बन के तैयार हैं। जब बच्चे घर पर नूडल्स खाने की जिद करें तो आप फटाफट गेहूं के आटे से नूडल्स बना के उन्हें खिला सकते हैं। ट्राई कीजिएगा, रेसिपी कैसी।